जैहिन साथियों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का कॉंप्रेटिव जंगिशन में अभी हम लोगों की जो सीरीज चल रही है जोग्राफी की दोस्तो उसके अलावा मैंने सोचा कि आप लोगों को थोड़ा सा मैं इंपोर्टेंट डेज याद करवाता हूँ प्रमुख, राश्ट्री और अंतराश्ट्री दिवस जो हर एक्जाम में आते हैं एक कोश्चन तो हर एक्जाम में बनता ही बनता इससे रिलेटेड कोश्चन पिछली बार जो पटवारी की एक्जाम हुई थी मद्धिप्रदेश पटवारी की उसमें दो-दो questions बने थे दोस्तो इस से related हर एक्जाम में वैसे इस से questions बनते हैं और इसको याद रखने में बहुत कठिनाई होती क्योंकि 12 महीने और बहुत सारे इसमें दिवस होते हैं जो याद रखने में बहुत मुश्किल होते हैं तो हम लोग इसको याद करेंगे अपने ट्रिक के जरिए नेमोनिक्स के जरिए तो देखना दोस्तो ज्यादा मैं देर ना करते हुए तो जनवरी को तो अपने को याद रखना जन से जैसे हम लोग बोलते ना कितने जन आ रहे हैं दो जन आ रहे तीन जन आ रहे पांच जन आ रहे दस जन आ रहे इस तरीके से हम लोगों को याद रखना है तो जनवरी को अपने को पढ़ना है जन से आगे जाके हम लोग जैसे March को मिर्शी से पढ़ेंगे इस तरीके से हमको याद रखना है तो देखते हैं दोस्तो 9 जनवरी को बनाए जाता है प्रवासी भारती दीवस NRAI Day 9 जनवरी को क्या बनाए जाता है प्रवासी भारती दीवस NRAI Day गांदी जी South Africa से वापस आये थे उसी की यादबर बनाया जाता है और सिफारिश किस ने की थी यह बनाने के लिए LM सिंग भी समीथी ने ठीक है ध्यान रखना तो अब इसको connect कैसे करें ठीक है आप NRI हो क्या? No, तो no जन NRI है क्या आपकी कालोनी से? No, आपकी कालोनी से no जन NRI नहीं है कोई भी NRI नहीं है तो no जन NRI No, I am not a NRI ठीक आगे बड़े 10 जनवरी को बनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस World Hindi Day मनाया जाता है 10 जनवरी को तो दोस्तों याद रखिएगा पूरे भारत में 10 जन ही काफी है 10 जन ही काफी है किसके लिए? पूरे विश्व में हिंदी को फैलाने के लिए भारत में 10 जन ही काफी है उन में से एक नाम में आप लोगों के सामने लूँगा कुमार विश्वास जी का कुमार विश्वास जी को आप लोग सभी जानते हैं सभी ने सुना हुआ है उन में से एक वेक्टी यह है आगे बड़े दोस्त ग्यारा जन्वरी ग्यारा जन्वरी को बनाया जाता है लाल बहाद्दूर शास्त्री जी की पुढ़नेती थी है अब अपने को ऐसे आद रखना है एक एक करके या एक एक जन्वरी भारत का एक एक जन्वरी यूवा दिवस अगर बारा जन्वरी मिल जाएंगे यूवा तो क्या करेंगे सबकी बारा भी बज़ा देंगे या बारा जन्वरी मिल गए अगर यूवा तो बहुत बड़ा काम कर देंगे देश के लिए बहुत बड़ा हमारा देश क्या है सबसे यूवा का देश है तो बारा जन्वरी अगर मिल गए तो ये क्या हो जाएगा यूवा दिवस हो आगे बढ़े 15 जनवरी को थल सेना दिवस बनाया जाता है इंडियन आर्मी डे बनाया जाता है तो 15 को मैं हिस्ट्री में सारे सन आप लोगों को इसी तरीके से याद करवा दूँगा पंद्रा जन्वरी को तो मतलब पंद्रा जन्वरी एक पंच मारेगी कौन थल सेना मतलब आपकी इंडियन आर्मी अगर एक पंच मार देगी किसी को तो सब पंद्रा जने एक साथ धेर हो जाएंगे एक पंच मारा और सबको धेर कर दिया जितने भी जने सबको धेर कर देगी म पतलब किसको आतंगवादी को तो एक पंच मारा किसमें थल सेना ने पंच मारती एक पंच मारा थल सेना ने ठीक आगे बढ़ते हैं तेवीच जनवरी को सुभाष चंद्र बोज का जनवरी सब्सक्राइब इसको हर बार माँधती लएते है कि देश प्रेम दिवस घोशित कर दिया जाये काफ़ी टाइम पर मांग उठती रहती है और एक दो बार एक्जाम में कोशन आया हुए है कि देश प्रेम दिवस कब मना जाता है तो सुभाश चंदर बोज जी के दिन में न तो ऐसे याद रखना सुभाश चंदर बोज जी की मृत्यू से रेलेटेड बहुत सारे कहानिया च चलती है या दो तीन जन अलग अलग बात बोलते हैं कि बोज की मृत्यू हुई बोज की मृत्यू ऐसे हुई बोज की मृत्यू ऐसे हुई आगे बढ़ें 24 जनवरी तो 24 जनवरी को अपने को याद रखना है क्या राश्ट्री बाली का दिवस नैशनल गर्द चाइल्डे 24 घंटे कौन काम करती है हमारे यहां की जो बाली का है 24 घंटे हमारे यहां की बाली का काम करती रहती है 24 घंटे बाली का जन काम करती रहती है ऐसे याद रखना है 24 घंटे बाली का जन काम करती रहती है आगे बढ़े 25 जनवरी को राश्ट्री मत दाता दिवस नैशनल वोटर बहुत सारे लोग 5 जाते हैं बहुत लेट जाते हैं तो मत दाता दिवस पच जाते है कब जब 25 जनों की भीड़ेखसाथ होगी पच पच जाएगे तो बहुत सारे लोग क्या करने निकल जाएंगे घूम में फिर निकल जाएंगे परियतन बोले यह वोट डालता तब तक मैं तो 25 जन अगर एक साथ वोट डालेंगे तब तक आप भूम किया जाना परियतन तो एक साथ क्या हो जाएगा आपका भारती परियतन दिवस भी याद हो जाएगा इस तरीके से ठीक दोस्तों आगे बढ़ते हैं 30 जनवरी को क्या बनाया जाता शहीद दिवस तो महात्मा जी ने कुष्ट रोग निवारन कारिकरम चलाया था खालागि उन्हों नहीं चलाय था पर अपने लिपने को आपने को एसे माहत्मा गांदी से याद रखना सर्वोदय दिवस और शहीद दिवस उसी दिन ही यहां बताता हूं एक जन्वरी को विश्व परिवार दिवस मना Teman Toh एक जन्वरी मैं पूरे परिवार का निर्वाहन करता मतलब एक जन कमाता से पुराने जांए में चलता था था टो एक जनी क्या और पूरा परिवार समभालता एक बड़े होताrence चार जन्वरी को लूइस ब्रेल दिवस ठीक है तो बेल के कितने पेर होते है चार बेल जनों के पेर कितने होते है चार होते है तो बेल के कितने पेर दोस्त चार तो बेल के कितने पेर होंगे चार पेर होंगे इस तरीके से अपने को याद रखना दोस्त यह थोड़ा सा मैंने अपने को याद रखना है क्या important days याद रखना है राष्टी और अंतराष्टी दिवस अपने को अच्छे से ऐसे याद रखना है दोस्त यकीन मानिए आप लोग इसको अगर एक दो बार दोहरा लोगे ना